स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल स्टडी फॉर win में। सभी को मेरा एक प्यार भरा नमस्कार। अगर आप कर रहे हैं CTET और लिखित परीक्षा की तैयारी तो स्टडी फॉर win है सभी चैनल्स पे भारी। यहाँ पे हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में हिंदी शिक्षा शास्त्र यानी hindi pedagogy से संबंधित कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों की। तो वीडियो जो है ये आपके लिए होने वाली है बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसलिए वीडियो को लास्ट तक बहुत अच्छे से ध्यान से देखिए, क्योंकि इनमें से आपके जो प्रश्न आपकी प्रतियोगी परीक्षा है जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो हो गई आपकी CTET, लिखित परीक्षा, HTET, T G T, P G T, सभी के लिए है बहुत ही महत्वपूर्ण। और इसी तरीके के शानदार नोट्स के लिए आप जो नंबर देख रहे हैं स्क्रीन पे nine four nine six three six nine three five six, इस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं और प्राप्त कर सकते हैं ऐसे ही बेहतरीन नोट्स तथा पीडीएफ। और एक और बहुत ही ज़रूरी सूचना, अब जो हम लोगों का वीडियो रात में साढ़े नौ बजे जो आता था उसकी अब टाइमिंग चेंज कर दी गई है, समय बदल गया है, वो अब आपको मिलेगा चार बजे, यानी जो we-, trick videos आप लोग देखते थे वो वीडियोस अब आपको प्रोवाइड होंगे शाम को चार बजे। तो वीडियोस को देखना मत भूलिए। अब बिना कोई देरी के चलते हैं आज की इस अपनी वीडियो पे और वन बाय वन क्वेश्चंस को देखते हैं। और पहला क्वेश्चन है आपका, सुंदर तथा शीघ्र यानी जल्दी लेखन के लिए आवश्यक बातें हैं। इनके आंसर्स आपको खुद ही देने हैं। एक तरीके का ये MOCK TEST है आपका, आपको अपना आकलन खुद करना है कि कितना आप सही है, कितना आप सीख रहे हैं, कितना आपका बचा है। तो पहले का आंसर बताइए क्या होगा, सुंदर तथा शीघ्र लेखन के लिए आवश्यक बातें हैं। तो इसका आपका होगा ऑप्शन फोर्थ, उपयुक्त सभी। उपयुक्त सभी बातें जब आप फॉलो करेंगे तो आपका लेख सुंदर होगा और शीघ्र लिखेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पठन का पहला स्तर है। पठन का पहला स्तर आपको बताना है इन चारों में से क्या है। तो पठन का आपका पहला स्तर है चित्र पठन, ऑप्शन थ्री आपका सही है। टेलीविज़न द्वारा शिक्षण किया जाता है, वास्तविक, अभूतपूर्ण, मनोरंजनात्मक या उपर्युक्त सभी। तो इसके द्वारा जो टेलीविज़न के द्वारा यानी टीवी के द्वारा जो आपका शिक्षण होता है वो होता है आपका सभी तरीके से, ऑप्शन फोर आपका सही है। उपचारात्मक शिक्षण किस प्रकार का कार्य है, ये आपको बताना है कि इन चारों में से क्या राइट ऑप्शन है। तो उपचारात्मक शिक्षण जो है वो है आपका अनुदेशात्मक, ऑप्शन दो आपका सही है। भाषाई कौशल में गौण कौशल है, यानी इनमें से जो गौण कौशल है वो आपको बताना है कि क्या है। तो गौण जो आपका कौशल है वो है आपका पढ़ना तथा लिखना, ऑप्शन सेकंड आपका सही है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भाषा सीखने का स्वाभाविक और मनोवैज्ञानिक क्रम जो है वो आपको बताना है कि क्या है। तो वो है आपका सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, ऑप्शन फर्स्ट। इसको आप क्या सु बो पाली इस तरीके से याद कर सकते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, यही स्वाभाविक और मनोवैज्ञानिक क्रम है भाषा को सीखने का। रीस्वर का बोध कराने के लिए चित्र पठन हेतु आप किसका चित्र प्रस्तुत करेंगे? इनमें से बताना है कि आप किसका चित्र प्रस्तुत करेंगे री का बोध कराने के लिए। तो आप प्रस्तुत करेंगे ऋषि का चित्र, ऑप्शन थ्री आपका सही है, जिससे आप क्या री का बोध कराएँगे। सस्वर पाठन अच्छा होता है, किसमें अच्छा होता है ये आपको बताना है। सस्वर पाठन कविता में, गीत में, एकांकी में या सभी में? तो सभी में सस्वर पाठन अच्छा होता है, ऑप्शन फोर सही है। व्याकरण शिक्षण की सबसे श्रेष्ठ विधि है, यह प्रश्न बहुत पूछा जाता है कि व्याकरण शिक्षण की सबसे अच्छी विधि क्या है। तो व्याकरण शिक्षण की जो सबसे अच्छी विधि है वो है आपकी आगमन विधि, ऑप्शन फर्स्ट आपका सही है। व्याख्या प्रणाली का बृहद रूप कौन सी प्रणाली है? तो व्याख्या प्रणाली का जो बृहद रूप है यानी विस्तृत जो रूप है वो है आपका व्यास प्रणाली, ऑप्शन टू। अनुकरण विधि किस स्तर के लिए उपयुक्त है, ये बताना है कि चारों में से क्या राइट है। तो अनुकरण जो विधि है वो आपके किसके लिए, वो आपके प्राथमिक स्तर के लिए आपकी क्या उपयुक्त है। इनमें से एक साधन श्रव्य दृश्य सामग्री है, जो श्रव्य दृश्य सामग्री है वो बताना है चारों में से क्या है, यानी ऑडियो विजुअल यानी ऑडियो और वीडियो दोनों होती है तो वो होती है आपके टेलीविज़न में, ऑप्शन टू आपका सही है। वीडियो अगर पसंद आ रहा हो दोस्तों तो वीडियो को आपको करना है हर बार की तरह ही इस बार भी ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी। जितना ज़्यादा आप लाइक करेंगे उतना ज़्यादा मिलेगा हमें मोटिवेशन और शेयर करने से दूसरे लोगों को लाभ मिलेगा। और जिन्होंने अभी तक स्टडी फॉर WIN को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को यानी घंटी के निशान को दबा दें, जिससे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलने लगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस शिक्षण विधि में तकनीकी साधनों का प्रयोग किया जाता है? तो चारों में से बताना है कि किसमें तकनीकी साधनों का प्रयोग होता है, तो वो है आपकी दूरस्थ विधि, ऑप्शन थ्री, यानी कि डिस्टेंस लर्निंग। मूल्यांकन में निष्पक्षता बनाए रखने के लिए प्रश्न होने चाहिए। कैसे आपके प्रश्न होने चाहिए? तो प्रश्न आपके होने चाहिए वस्तुनिष्ठ प्रश्न, यानी कि क्या ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होने चाहिए। भाषा संसर्ग प्रणाली व्याकरण शिक्षा के किस पक्ष पे बल देती है?
सैद्धांतिक, व्यावहारिक भाषा विज्ञान या इनमें से कोई नहीं। तो भाषा संसर्ग जो प्रणाली है वो व्याकरण शिक्षा के व्यवहारिक पक्ष पर सबसे ज़्यादा बल देती है। कक्षाभिनय प्रणाली किस शिक्षण विधि में इसका नाम लिया जाता है, यानी किसके लिए ये उपयुक्त है? तो कक्षा अभिनय प्रणाली जो है वो नाटक, इसके अंतर्गत नाटक विधि आती है। किस विधि में कक्षा के स्थान पर प्रयोगशाला होती है? तो डाल्टन विधि में, ऑप्शन फोर आपका सही है। इसमें क्या होता है? कक्षा के स्थान पर प्रयोगशाला। गद्य के कौन से पाठ रूप में मौन वाचन अनुपयुक्त है? इसमें बताना है कि किसमें मौन वाचन नहीं किया जाता है। तो सही है आपका ऑप्शन फोर्थ, संवाद। इसमें क्या है? मौन वाचन अनुपयुक्त है। हिंदी शिक्षण में किस सहायक सामग्री का अधिक महत्व है? तो हिंदी शिक्षण में आपका जो सबसे ज़्यादा महत्व है वो है आपका श्यामपट्ट, ब्लैक बोर्ड का क्या है सबसे ज़्यादा आपका महत्व है। पूर्व श्रुत ध्वनियों के प्रतीक लिपिबद्ध शब्दों को पढ़कर अर्थ ग्रहण करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? ये बताना है। इन चारों में से क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं वाचन। ऑप्शन दो आपका सही है। शिक्षण की सबसे प्राचीन विधि है, इन चारों में से जो शिक्षण की सबसे प्राचीन विधि है वो आपको बताना है, तो वो है व्याख्यान विधि, ऑप्शन फर्स्ट। भाषा शिक्षण में वाचन से पूर्व लेखन की शिक्षा का प्रतिपादन जिसने किया उसका आपको नाम बताना है कौन है, तो वो है मॉन्टेसरी। मॉन्टेसरी ने क्या वाचन से पूर्व लेखन की शिक्षा का प्रतिपादन किया। प्राथमिक स्तर पर कविता शिक्षण की उपयुक्त प्रणाली कौन सी है? तो प्राथमिक शिक्षक पर जो आपकी कविता के शिक्षण के लिए उपयुक्त जो प्रणाली है वो है आपकी गीत और अभिनय प्रणाली, ऑप्शन थ्री। और लास्ट क्वेश्चन है आज का, भाषा शिक्षण की नवीन पद्धतियों में विशेष बल दिया जाता है। इन चारों में से बताना है कि किस पर विशेष बल दिया जाता है भाषा शिक्षण की जो हम नवीन पद्धतियाँ अपनाते हैं उसमें, तो उसमें आपके बल दिया जाता है बालक व शिक्षक की क्रियाशीलता पर। ऑप्शन थ्री आपका सही है। तो ये थी दोस्तों आपके हिंदी शिक्षा शास्त्र यानी hindi pedagogy से संबंधित आपके बहुत ही महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को आपको करना है ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी। और जिन्होंने अभी तक नहीं किया है स्टडी फॉर WIN को सब्सक्राइब, चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन को यानी घंटी के निशान को भी दबा दें, जिससे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलने लगे। और टाइमिंग याद रखिए, अब दोपहर में एक बजे और शाम को चार बजे आपको ट्रिक वीडियोस मिलेंगे, जिसमें आपको जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, स्पेशली CTET और लिखित परीक्षा के लिए, वो आपको ट्रिक के माध्यम से तैयार कराए जाएंगे। और इसी तरीके के नोट्स के लिए जो नंबर आपको बताया है nine four nine six three six nine three five six, इस पर भी व्हाट्सएप करना मत भूलिए, क्योंकि इसी पर व्हाट्सएप करके आपको मिलेगी आपकी सफलता की चाबी। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, जिसमें होंगे आपके लिए कुछ और नए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तब तक के लिए सभी को ऑल the best. अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, वीडियोस देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सभी को मेरा एक प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।